Shivpuri जिले में एक बार फिर वर्षा अपना रौद्र रूप धारण करती हुई नजर आ रही है। बीते वर्ष वर्षा काल में घटित हुई जैसी घटनाएं एक बार फिर सामने आने लगी हैं। बीते रोज दो चरवाहे shivpuri जिले के बामोरकला थाना क्षेत्र के खिसलौनी गांव में बेतवा नदी में उफान के चलते फंस गए थे, जिन्हें एसडीआरएफ की टीम ने 24 घंटे के बाद कड़ी मशक्कत के बाद बाहर निकाला था। और इससे पहले एक बुजुर्ग महिला का शव करैरा थाना की नहर में बहकर आ चुका था। आज फिर कोलारस थाना क्षेत्र के ग्राम टामकी में सिंध नदी को पार करते समय एक युवक नदी के तेज बहाव में बह गया, जिसे तलाशने के लिए ग्रामीण सहित कोलारस पुलिस जो है वो जुटी हुई है। आपको बता दें कि shivpuri जिले के कोलारस थाना क्षेत्र के टामकी गांव में आज सुबह गांव का रहने वाला 20 वर्षीय युवक मोनू गुर्जर पुत्र पंचम गुर्जर अपने खेत पर जाने के लिए घर से निकला था और मोनू गुर्जर को खेत नदी के दूसरे मुहाने पर, इसके लिए उसे हर रोज नदी पार करके खेत पर जाना होता था। आज फिर मोनू गुर्जर ने वही किया, खेत पर जाने के लिए मोनू ने नदी को पार करना चाहा, लेकिन नदी में तेज बहाव को वो भाप नहीं पाया, जिसके चलते मोनू सिंध नदी के तेज बहाव में बह गया। और ग्रामीणों ने ये घटना देखी, तुरंत मौके पर सूचना पुलिस को दी, जिसके बाद पुलिस ने मौका मुआयना किया, साथ ही साथ तलाश शुरू कर दी है और पूरे मामले को लेकर जांच शुरू कर दी है।